हेलो दोस्तों, मैं हूं मीनेश जंघेल और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल lakshya academy. जितने भी R R B N T P C aspirant है दोस्तों, उसके लिए वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। प्लीज पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, वीडियो के किसी भी पार्ट को स्किप मत कीजिएगा। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों, हाल ही में मैंने R R B N T P C exam से रिलेटेड दोस्तों कुछ वीडियोस अपलोड किए थे। उसमें दोस्तों बहुत सारे बच्चों के कुछ डाउट्स थे दोस्तों, कुछ कमेंट देखने को मिले। आज हम दोस्तों आपके इन्हीं डाउट्स के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों। सबसे पहला बच्चों का क्वेश्चन था दोस्तों, क्या फाइनल आंसर की और स्कोर कार्ड पहले आएगा या फिर डायरेक्ट सिलेक्शन लिस्ट आएगी? आज हम आपके इस सवाल का जवाब देने वाले हैं दोस्तों, आज इसी के बारे में बात करने वाले हैं। नेक्स्ट बात करें दोस्तों, क्या AFTER NORMALISATION मार्क्स कम भी होते हैं और कम होते हैं तो कितने कम होते हैं? ये भी दोस्तों बहुत सारे बच्चों के द्वारा पूछा गया था। बहुत सारे बच्चों का कहना यह था दोस्तों कि मेरा सर मेरा शिफ्ट बहुत ज्यादा इजी आया था, क्या मेरे मार्क्स कम हो सकते हैं और अगर कम होते हैं तो कितने हो सकते हैं? आज हम इसके बारे में भी बात करने वाले हैं दोस्तों। थर्ड क्वेश्चन देखने को मिला, रिजल्ट पक्का पंद्रह जनवरी को ही आएगा और अगर पंद्रह जनवरी को आने वाला है तो आर आर बी के द्वारा अभी तक कोई नोटिस क्यों जारी नहीं किया गया? क्या ओमिक्रॉन वायरस का रिजल्ट में कोई इंपैक्ट देखने को पर मिल सकता है? क्या ओमिक्रॉन वायरस के चलते रिजल्ट आएगा भी कि नहीं आएगा? ये सब डाउट्स दोस्तों बच्चों को देखने को मिले। आज हम आपके सभी ये डाउट्स क्लियर करने वाले हैं दोस्तों, वीडियो में पूरा इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अगर मेरा वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे दोस्तों तो please like share and subscribe कर दीजिएगा और हाँ, बेल आइकन पर भी हिट कर दीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको लगातार सबसे पहले मिलता रहे। ठीक है दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। बात करते हैं दोस्तों आपके सबसे पहले डाउट्स की, क्या फाइनल आंसर की और स्कोर कार्ड पहले आएगा? बता दूं दोस्तों, आपको फाइनल आंसर की, स्कोर कार्ड और सिलेक्शन लिस्ट, ये तीनों दोस्तों एक साथ जारी होंगे, अलग अलग जारी नहीं होंगे। ये डाउट्स बिल्कुल आपके मन में क्लियर होना चाहिए दोस्तों। आपको अलग से फाइनल आंसर की और स्कोर कार्ड नहीं दिया जाएगा। फाइनल जो रिजल्ट आएगा दोस्तों उसके साथ ही आपको पता चलेगा फाइनल आंसर ये आपका क्या है और स्कोर कार्ड क्या है दोस्तों। जैसे कि आंसर की आया था दोस्तों, उस टाइम पे बहुत सारे बच्चों ने ऑब्जेक्शन भी उठाया था कि सर आंसर की गलत है, हमारा ये क्वेश्चन सही भी हो सकता है, इस टाइप की चीजें देखने को मिली थी दोस्तों। तो जिन जिन बच्चों ने ऑब्जेक्शन किया था दोस्तों आंसर की के ऊपर, उनका भी रिजल्ट उनको इसी डेट पे देखने को मिलेगा दोस्तों। फाइनल आंसर के रिजल्ट के साथ आपको ये सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। सो प्लीज माइंड में ये पूरा क्लियर रखिए कि फाइनल आंसर की और स्कोर कार्ड अलग से नहीं आएगा। आपका फाइनल सिलेक्शन लिस्ट के साथ दोस्तों क्या आएगा, फाइनल आंसर की और स्कोर कार्ड आएगा। ये डाउट्स आपका आपके क्लियर हो जाएंगे दोस्तों। दूसरे डाउट्स की बात करें, क्या AFTER NORMALISATION मार्क्स कम भी होते हैं और कम होते हैं तो कितने होते हैं? बहुत सारे बच्चों के द्वारा दोस्तों ये क्वेश्चन भी देखने को मिला। कुछ बच्चों का कहना यह था दोस्तों कि सर हमारा शिफ्ट बहुत ज्यादा इजी था, मेरे इतने मार्क्स आए हैं, क्या मेरे मार्क्स कम भी हो सकते हैं और कम होंगे तो कितने होंगे? बात करते हैं दोस्तों मार्क्स कम होने की और बढ़ने की कितने चांसेस होते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपका शिफ्ट बहुत ज्यादा हार्ड आता है, मैक्सिमम मान के चलते हैं पंद्रह नंबर बीस नंबर ऐसे बढ़ोतरी हो सकते हैं दोस्तों, बहुत ज्यादा हार्ड होता है तो। लेकिन हाँ, अगर आपका शिफ्ट बहुत ज्यादा इजी है तो यार ऐसा भी नहीं होगा दोस्तों कि आपका मार्क्स बहुत ज्यादा कम हो जाए, ऐसा नहीं है। अगर आप सिक्सटी प्लस मार्क्स भी लाए हैं दोस्तों और आपका शिफ्ट ईजी है तो यार ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि आपका पंद्रह नंबर घट जाए आपको पचास नंबर दे दिया जाए, ऐसा नहीं होगा दोस्तों।
जनरली Normalisation के बाद दोस्तों आपका मार्क्स बहुत ज्यादा घटता नहीं है। हाँ, तो अगर शिफ्ट बहुत ज्यादा हार्ड है तो बढ़ने के चांसेस हैं दोस्तों कि आपको पंद्रह नंबर सत्रह नंबर हिसाब से मिल जाए। लेकिन यार AFTER NORMALISATION आपका शिफ्ट कितना भी ईजी रहा है, पंद्रह से बीस नंबर आपका घटेगा नहीं दोस्तों, ऐसा बिल्कुल मान के मत चलिए। हाँ, थोड़ा बहुत घट सकता है, ये मान के चल सकते हैं। तो आपके दोस्तों ये डाउट भी बिल्कुल मन में नहीं रखना है कि आपके मार्क्स बहुत ज्यादा गिर सकते हैं। यार इतने भी डर में मत रहिए, सब कुछ सही होगा यार, बस रिजल्ट का वेट कीजिए। ठीक है दोस्तों, रिजल्ट भी सिर्फ फोर डेज बचे हैं दोस्तों, जल्द ही आर आर बी के द्वारा रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, आप बिल्कुल इसका टेंशन मत लीजिए। नेक्स्ट बात करें दोस्तों, क्या रिजल्ट पक्का पंद्रह जनवरी तक ही आएगा? बहुत सारे बच्चों के द्वारा दोस्तों ये भी पूछा गया था और बहुत सारे बच्चों के तो यार ये भी ऑब्जेक्शन उठाए थे कि सर अब तो ओमिक्रॉन वायरस आ गया, कोरोना के चलते क्या हमारा एग्जाम नहीं होगा, एग्जाम तो होने ही वाला नहीं, तो फिर सर पढ़ाई क्यों करें। ऐसे टाइप की भी बहुत सारे बच्चों के यार अदर अदर कमेंट देखने को मिले। यार अभी भी बता दूं, ओमिक्रॉन के हालात दोस्तों अभी इतने गंभीर नहीं हुए हैं, पूरी तरीके से कंट्रोल में है दोस्तों। दिल्ली, महाराष्ट्र, यू पी जहां ओमिक्रॉन के बहुत ज्यादा केसेस देखने को मिले दोस्तों, वहां अभी भी कंट्रोल में है। सो प्लीज एग्जाम टलने का यार आप इंतजार मत कीजिए, एग्जाम बिल्कुल भी नहीं टलने वाला। आपका जो डेट दिया गया है दोस्तों फोर्टीन टू एटीन फरवरी, बिल्कुल आपको इसी डेट में एग्जाम देखने को मिलेंगे, बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ने वाला दोस्तों। यार आपको ये तो यही देख के समझ जाना चाहिए था, अगर इलेक्शन का डेट आ गया है दोस्तों, गवर्नमेंट इलेक्शन करवाने वाली है, चुनाव आयोग के द्वारा दोस्तों इलेक्शन डेट जारी कर दिया गया है, यार अगर इलेक्शन हो सकता है तो आपका एग्जाम होने में क्या परेशानी है। बिल्कुल यार आपका एग्जाम नहीं टलेगा, बिल्कुल आप निष्फिक्र रहिए, आप जी जान लगा के तैयारी कीजिए, आपको चौदह से अठारह फरवरी के बीच में बिल्कुल एग्जाम आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। सो प्लीज ये डाउट बिल्कुल मत रखिए, इस धोखे में मत रहिए कि आपका एग्जाम टल जाएगा, आपको दो या तीन महीने और मिलेंगे एग्जाम की तैयारी के लिए। यार ऐसे बहाने बनाने से अच्छा है यार आप पूरा मन लगा के तैयारी कीजिए, सिर्फ और सिर्फ तैयारी पे फोकस कीजिए। ठीक है दोस्तों, आपका एग्जाम डेट नहीं टलेगा। बात करते हैं दोस्तों, क्या पंद्रह जनवरी को ही रिजल्ट आएगा? यार देखिए R R B N T P C के द्वारा दोस्तों जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसमें कहा गया था पंद्रह जनवरी एक टेंटेटिव डेट है दोस्तों, उससे पहले भी आपका रिजल्ट आ सकता है। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों सोशल मीडिया में बहुत सारे लिंक्स वायरल भी हो रहे हैं दोस्तों, और उस लिंक में दोस्तों रिजल्ट आने का भी दावा किया जा रहा है क्लिक करने पे लगातार। यार एक्सपेरिमेंट लिंक मान सकते हैं दोस्तों उसको, क्योंकि यार उसमें क्लिक करने पे कभी कुछ डेट तो कभी कुछ डेट इस टाइप के दिखा रहे हैं दोस्तों। लेकिन हाँ आपको बता दूं दोस्तों, टी सी एस के द्वारा दोस्तों जो लिंक जारी किया जाता है वो लिंक हूबहू वैसा ही होता है दोस्तों जैसा कि सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है। ठीक है दोस्तों, तो ये मान के चलिए वो एक क्या हो सकता है दोस्तों, एक एक्सपेरिमेंट लिंक हो सकता है दोस्तों, वो लोग एक्सपेरिमेंट कर रहे होंगे, क्योंकि यार आपको भी पता है जैसे रिजल्ट आता है दोस्तों तो बहुत सारे बच्चों को दोस्तों बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, उनको टाइम में रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है दोस्तों, चाहे आप सर्वर प्रॉब्लम को लेकर बोलिए चाहे किसी भी प्रॉब्लम को लेकर बोलिए। तो हो सकता है एक टेस्टिंग हो दोस्तों ये आर आर बी के द्वारा जो किया जा रहा हो। ठीक है, तो ये मान के चलिए यार आपका बिल्कुल रिजल्ट आने वाला है दोस्तों।
आपको पंद्रह जनवरी या उससे पहले पहले बिल्कुल रिजल्ट देखने को मिल सकता है। सो प्लीज ये सब डाउट हटा दीजिए। आप पूरा मान के चलिए दोस्तों आपका एग्जाम चौदह से अठारह फरवरी को बीच में ही है दोस्तों, बिल्कुल भी ये डेट नहीं टलने वाला। ठीक है दोस्तों, तो प्लीज मन लगाकर तैयारी कीजिए। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर मेरा वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो तो प्लीज दिल से लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हाँ, बेल आइकन पर भी हिट कर दीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ।